परिजए, सभी पदार्थ परमाडूं से बने होते हैं, प्रोटोन, न्यूट्रोन परमाडूं के केंद्र में होते हैं, और इलेक्ट्रोन उनके चारों तरफ एक नियत कक्षा में घूमते हैं, सबसे बाहरी कक्षा में उपस्थित इलेक्ट्रोन विद्धुत चालन के लिए जिम्मेदार होते हैं। इस पाट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। विद्युत के सुचालक तथा कुचालक हम पदार्थों को सुचालक और कुचालक में वर्गी कृत करते हैं। जो पदार्थ स्वयम से विद्युत धारा को गुजरने देते हैं, उन्हें विद्युत का सुचालक कहते हैं। तांबा, अल्युमीनियम जैसी धातुएं इसकी कुछ उधारण हैं। जो पदार्थ स्वयम से विद्युत धारा को नहीं गुजरने देते, उन्हें विद्युत के कुचालक कहते हैं। रबर और प्लास्टिक जैसे पदार्थ इसके उधारण हैं। क्या द्रव विद्युत चालन करते हैं। ज्यादा तर द्रव जो विद्युत चालन करते हैं, वो अमल, ख्यारक तथा लवन से बने होते हैं। रासाइनिक प्रभाव और विद्युत अबगठन। जब विद्यत धारा अम्लिक्रित जल से गुजरती है तो जल के अणू हाइड्रोजन और आक्सीजन में विभक्त हो जाते हैं चित्र में दिखाई गई धातु की दो छड़ों को इलेक्ट्रॉट कहते हैं विद्यत जिस प्रकार का प्रभाव उत्पन्न करती है उसे रासायनिक प्रभाव कहते हैं और इस प्रक्रम को विद्यत अबघटन कहते हैं क्या हम अम्लिक्रित जल के स्थान पर शुद्ध जल का प्रयोग कर सकते हैं आईए पता करते हैं विद्युत लेपन सस्ती धातुओं जैसे लोहा या इस्पात पर किसी कम प्रतिक्रियाशील धातु की पतली परत चढ़ाना आम बात है। इस्पात की कोई वस्तु जैसे चम्मच किसी विद्युत स्रोत के रनात्मक सिरे से जुड़ा हुआ होता है। धनात्मत सिरा किसी धातू जैसे शुद्ध चांदी की छड़ से जुड़ा हुआ है चम्मच विद्ध अबघटन में कैथोट के रूप में वहवार करता है और धातू की छड़ एनोड के रूप में वहवार करती है विद्ध अब घट एक लवण युक्त विलियन होता है जिसमें एनोड धातू जैसे सिल्वर नाइट्रेट के आयन होते हैं जो ही विद्ध धारा विलियन से प्रवाहित होना शुरू करती है इलेक्ट्रोन सिल्वर एनोड से पलायन करना शुरू कर देते हैं इसके परिणाम सरूप धनात्मक आवेश वाले आयन का निर्मान होता है जो एनोड से अलग होकर विलियन में आते हैं और कैथोड के धनात्मक आवेश से आकरशित होकर उसकी तरफ जाते हैं जब वे कैथोड पर आते हैं तो वो उससे इलेक्ट्रोन ग्रहन करते हैं और चांदी के अडू में बदल जाते हैं जो कैथोड पर धातू की परत के रूप में जमा हो जाता है परत की मोटाई इस बात पर निर्भर करती है कि किन परसितियों में विद्धुत अबघटन किया गया है इस प्रक्रम को विद्धुत लेपन कहते हैं सोने या चांदी की परत चढ़ाने के लिए रासायनिक प्रभाव का उप्योग इस तरह के लेपन का प्रयोग, समानिता, दूसरी धातूँ आम तोर पर तांबे के उपर सोने या चांदी की परत चढ़ाने के लिए किया जाता है या कृत्रिम आभूशनों और गहनों को सोने या चांदी के सद्रिश बना देता है क्या आप जानते हैं? विद्यति लेपन का उद्योगों में एक धातू पर किसी दूसरी धातू की परत चढ़ाने के लिए अकसर प्रयोग किया जाता है उधारण के लिए क्रोमो में की परत विभिन वस्तूओं जैसे कार के हिस्से, नहाने वाले टब, रसोई गैस के बर्नर, साइकिल के हैंडल, पईये के रिम एवं अन्ने पर चढ़ाई जाती है खादे पदार्थ संग्रहन के लिए प्रयोग किये जाने वाले टिन के डिबबे, लोहे पर टिन की विध्यूत लेपन करके बनाई जाते हैं इस तरह खादे पदार्थ लोहे के संपर्ग में नहीं आता और खराब होने से बच जाता है लोहे का प्रियोग पुल और गाडियों में मजबूती देने के लिए होता है हाला कि लोहा संग्शारित एवं जंग लगने वाली धातु है अतहा लोहे को जंग और क्षरण से बचाने के लिए इस पर जिंक की परत चढ़ा दी जाती है किसी द्रव या चालक विलियन से विद्रवत धारा के प्रवाहित होने से रासाइनिक अभिक्रिया होती है इलेक्ट्रोट के समीब द्रव में ज्यादा रासाइनिक अभिक्रिया होती है गैस के बुलबुले बनते हैं, धातू का जमाहुना देखा जा सकता है और इलेक्ट्रोट का रंग परिवर्तित हो सकता है अभी क्रिया इस पर निर्भर करती है कि किसी द्रव और इलेक्ट्रोट का प्रियोग किया गया है किसी द्रव से विद्धुत धारा के प्रभाइत होने से रासायनिक परिवर्थन होते हैं इस प्राक्रम को विद्धुत अब घटन कहते हैं सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं कुछ द्रव विद्धुत के सुचालक होते हैं और कुछ कुछालक विद्धुत चालन करने वाले अधिकत द्रव अमल, ख्षारक और लवन से बने होते हैं किसी चालक विलियन से विद्धुत धारा के प्रवाहित होने से रासायनिक अभी क्रिया होती है इसके परिणाम सौरूप होने वाले प्रभाव को विद्युत धारा का रासायनिक प्रभाव कहते हैं। विद्युत की साहेता से किसी एक धातू पर किसी दूसरी धातू की परत चढ़ाने को विद्युत लेपन कहते हैं।